Jiobook सोलह हजार की मिल रही है, एसस की Chromebook उन्नीस हजार की मिल रही है। तो आज की इस video के अंदर हम बताएंगे आपको best laptop under twenty thousand rupees for student. तो लास्ट कुछ दिनों हमने दोनों को ही पर्सनली यूज करा और ये जाना है कि कौन सा बाय करना चाहिए जिन लोगों का बजट under ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज है। तो सबसे पहले बिल्ड की बात करें तो एसस भाई पूरा मेटल बिल्ड है, ऊपर नीचे हर जगह बिल्ड इसकी मेटल के है, यहाँ पर एल्यूमिनियम है और ये मस्त भाई सॉलिड फील होता है। वहीं पर जियो की बात करें तो इसमें प्लास्टिक की बिल्ड यूज करी गई है और इसकी सबसे बेकार बात यह है कि इस पे काफी ज्यादा फिंगरप्रिंट लग जाते हैं, पराठे वराठे खाते हो काम करना तो भूल ही जाओ इसके अंदर। लेकिन इसके अंदर अच्छी बात यह है कि इसकी हिंज भाई आराम से खुल जाती है और ये भाई इस एंगल तक लास्ट खुलती है। लेकिन वहीं पर एसस की बात करें तो एसस की हिंज भाई बहुत टाइट है, इसे खोलने के लिए भाई दो आदमी लगेंगे। <laughs> खैर मजाक की बात, दोनों हाथों का आपको अच्छे से उपयोग करना पड़ेगा।
कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये?
और दूसरी बात, इसकी हिंज भाई यहाँ तक खुलती है 180 डिग्री तक। हालांकि मेरे को इसका यूज केस नहीं पता, ऐसा होता कि बैंड हो जाता टैब की तरह यूज कर लेते तो ज्यादा बेटर रहता। अब यहाँ पर साइज के हिसाब से जो ट्रैक पैड है एसस का काफी सही है और जियो जैसे छोटी है तो इसका ट्रैक पैड छोटा मिलता है, बट दोनों के अंदर मस्त यूज हो जाता है। लेकिन जो जियो की बिल्ड है इतनी घटिया है, जैसे कि एसस के अंदर मेरे को क्लिक करना है तो मैं इसके ट्रैक पैड पे इजीली कर सकता हूँ, काफी क्लिक की साउंड आती है। लेकिन वहीं पर अगर मैं जियो की बात करूं, जियो में अगर मेरे को क्लिक करना है ट्रैक पैड पे तो भाई पूरा कीबोर्ड ही अंदर चला जाता है, काफी हार्ड क्लिक होता है। तो ये इसका बिल्ड का सबसे बड़ा इशू है। लेकिन भाई एसस के कंपैरिजन में Jiobook ज्यादा कंफर्टेबल फील होती है बिकॉज ऑफ साइज। और इसी के साथ भाई Jiobook के अंदर एक चीज मस्त है, लाइक इसके अंदर आप कैप्स लॉक और नम लॉक लगा सकते हो और इसके अंदर एलईडी इंडिकेटर्स भी दिए गए हैं। लेकिन वहीं पर एसस के अंदर ये दोनों चीजें नहीं की जा सकती, इसके अंदर सिर्फ चार्जिंग इंडिकेटर मिलता है। पोर्ट्स की बात करें तो जियो भाई बहुत पीछे चल रहा है क्योंकि इसके अंदर टाइप सी पोर्ट है ही नहीं, पता नहीं कौन से जमाने में जी रहा है। एसस के अंदर दो टाइप सी पोर्ट दिए हैं विद 3.1 और वहीं पर बात करें तो दोनों के अंदर दो दो यूएसबी पोर्ट मिलते हैं, लेकिन जियो के अंदर एक यूएसबी पोर्ट ही 3.0 के साथ मिलता है। लेकिन वहीं पर एसस के अंदर दोनों यूएसबी पोर्ट में 3.0 दिया गया है जो कि तड़कते भड़कते भाई स्पीड देते हैं। और दूसरा दोनों के अंदर ही भाई 3.5 एमएम जैक है और साथ ही आप माइक्रो एसडी कार्ड लगा सकते हैं, दोनों के अंदर स्लॉट मिल जाता है लेकिन छोटे वाले एसडी कार्ड का। बट यहाँ पर एसस के पास एक और डिसएडवांटेज है कि इन्होंने ना अभी तक जो चार्जर दिया है वो प्रोपराइटर चार्जर दिया है, जैसे पुराने वाले आते हैं ना 3.5 एमएम जैक की तरह जो लगते थे वैसा वाला, तो ये बहुत ही पुराना फील कराता है। लेकिन एसस के अंदर आप किसी भी पीडी चार्जर से अप टू 45 वोल्ट से इसको चार्ज कर सकते हो। हालांकि चार्जिंग के टाइम पर दोनों ही laptop उबल जाते हैं। बट यहाँ पर जियो के पास एक एडवांटेज है, इसमें एचडीएमआई पोर्ट दिया गया है। लेकिन मेरे एक बात समझ से बाहर है कि दोनों ही नोटबुक इतनी पावरफुल नहीं कि आप कोई एक्सटर्नल डिस्प्ले से कनेक्ट कर सको, तो जियो ने हवाबाजी में दे दिया है। अब थोड़ा सा यहाँ पर डिस्प्ले की बात करें तो एसस के पास 15.6 इंच का टीएफटी पैनल मिलता है, वहीं पर जियो हमारा देता है 11.6 इंच का टीएफटी पैनल। अब यहाँ पर भाई दोनों के टीएफटी पैनल हैं, अब मैं इनसे शिकायत नहीं कर सकता क्योंकि आजकल देखो तो 20,000 के टैबलेट और स्मार्टफोन के अंदर तक टीएफटी पैनल मिल रहा है। सैमसंग का नाम किसने लिया? इसके अलावा अगर बात करूं तो बेजल्स भाई दोनों के काफी ज्यादा मोटे मोटे हैं, लेकिन जियो के जैसे स्क्रीन साइज कम है। पहले ब्राइटनेस कहां जा रही है, जियो का स्क्रीन साइज जैसे छोटा है तो भाई बेजल्स उतने ही वाहियात लगते हैं, लेकिन इसकी डिस्प्ले बड़ी है तो इस वजह से थोड़ा ज्यादा खुला खुला सा फील कराता है। और ऊपर से दोनों के विंग एंगल्स काफी बेकार है। लेकिन अगर दोनों में से एक बेटर बताऊं तो भाई एसस के जो विंग एंगल्स हैं, ब्राइटनेस है और कलर्स है वो स्लाइटली बेटर मिलते हैं Jiobook के कंपेरिजन में, तो इसे फेंक देते हैं।
और अभी हम दोनों के फ्रंट कैमरे से वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, क्योंकि भाई आप जब मीटिंग वगैरह लोगे तो इंडोर कंडीशन के अंदर ही लोगे, तो इससे आपको बेटर आइडिया लग जाएगा कि कौन ज्यादा अच्छे से लाइट कंट्रोल कर रहा है, किसका माइक्रोफोन ज्यादा बेटर परफॉर्म कर रहा है, ताकि आप अच्छे से मीटिंग ले सको। और सच बताऊं तो JioBook के अंदर ऐसे हो गया जैसे मैं ट्यूबलाइट बन गया हूँ, क्योंकि भाई बहुत ज्यादा ओवर एक्सपोज है, तो इसका कैमरा बिल्कुल कचरा लग रहा है अभी तो। अब पता नहीं प्रोसेसिंग के बाद कैसा होगा, वो रिजल्ट आपके सामने होंगे। तो आप मुझे कमेंट्स में जरूर बताना कि आपको किसकी ऑडियो क्वालिटी ज्यादा अच्छी लग रही है, और वीडियो क्वालिटी तो मुझे खैर दिख ही रही है कि भाई एसस की ज्यादा अच्छी है। तो कैमरा क्वालिटी में तो काफी डिफरेंस है, लेकिन एक चीज में दोनों सेम है कि दोनों में बॉटम फायरिंग स्पीकर्स दिए हैं, जिसकी एडवांटेज भी है डिसएडवांटेज भी है। एडवांटेज ये अगर आप कोई सॉलिड फ्लैट सरफेस पर रखकर कोई कंटेंट देखते हो तो भाई साउंड बूस्ट होती है, लेकिन मैक्सिमम केसेस पर हम जो laptop है उसे अपने लैप पर रख के यूज करते हैं, बेड पे रख के यूज करते हैं, जिसमें इनकी साउंड दब जाती है और काफी कम साउंड आती है। लेकिन दोनों में से एक अच्छे स्पीकर बताऊं तो एसस के थोड़े बेटर स्पीकर हैं। अब दोनों की परफॉर्मेंस की बात कर ले तो एसस के अंदर मिलता है Intel Celeron dual core processor और जियो के अंदर स्नैपड्रैगन 665 प्रोसेसर दिया गया है। तो यहाँ पर काफी बड़ा डिफरेंस है। और इसके साथ एक चीज में और डिफरेंस है दोनों के वेरिएंट में। एसस के अंदर मिलता है फोर सिक्सटी फोर जीबी वाला वेरिएंट और जियो के अंदर सिर्फ टू थर्टी टू जीबी वेरिएंट दिया है। और दोनों के अंदर एक चीज तो सेम है कि ईएमएमसी की स्टोरेज और DDR4 RAM है। तो यहाँ पर कम से कम फोर एक्स होनी चाहिए थी, बट अगर मैं देखूं इस प्राइस रेंज की नोटबुक को तो हर किसी के अंदर यही रैम और रोम दी गई है। हालांकि अब मैं दोनों के अंदर सबसे बड़े डिफरेंस की बात करूं तो एसस के अंदर मिलता है भैया क्रोम ओएस जो कि लाइनक्स बेस है, और वहीं पर जो जियो है ये मिलता है भाई जियो ओएस के साथ जो कि एंड्रॉइड 10 बेस है। अब आप सोच रहे हो कि भाई एंड्रॉइड 10 बेस है तो इसके अंदर हम सारी क्रोम वगैरह जैसी एप्लीकेशन निकाल सकते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है ना। तो इसके अंदर प्ले स्टोर दिया गया है, और अगर आप डाउनलोड करने की कोशिश करोगे भी क्रोम को तो 90% भाई हमने देखा है वो क्रैश हो जाता है। तो इसके अंदर किसी भी एप्लीकेशन को आप क्रोम वाली नहीं निकाल सकते। हालांकि इसके अंदर जियो स्टोर दिया है जिसके अंदर आपको लगेगा कि आपको हर एक एप्लीकेशन मिल जाएगी, लेकिन वो खाली पड़ी है, कुछ भी उसके अंदर काम का नहीं है। वहीं पर एसस के अंदर क्रोम जैसी चीजें सारी पहले से प्री इंस्टॉल्ड मिलती है और इसके अंदर प्ले स्टोर भी दिया गया है जिससे आप बाकी की एप्लीकेशन निकाल सकते हो। अब गूगल की एप्लीकेशन तो नहीं दी JioBook के अंदर, लेकिन इसके अंदर भाई जियो पेजेस का एक ब्राउजर मिलता है जिसके अंदर आप ब्राउजिंग कर सकते हो। और मैंने देखा कि जब आप इसके अंदर ब्राउजिंग करने की कोशिश करोगे तो काफी ज्यादा जिटर मारता है। इवन अगर आप यूट्यूब चलाओगे इसके अंदर तो वो भी अच्छे से नहीं चलता। और अगर आप कुछ ज्यादा ही काम करना चाह रहे हो इसके ब्राउजर में तो मैक्सिमम ये चार टैब खोलता है, पांचवें पे तो हाथ जोड़ जाता है कि भैया अब ना खोल पाऊंगा।
बेटा तुमसे ना हो पाएगा।
लेकिन वहीं पर अगर मैं इस क्रोमबुक की बात करूं तो आपको पहले तो ये एप्लीकेशन पहले से प्री इंस्टॉल्ड मिलते हैं यूट्यूब जैसी, लेकिन अगर आप फिर से ब्राउजर के अंदर भी चलाते हो तो यहाँ पर मैंने देखा है कि आसानी से 4K तक में आप वीडियो देख सकते हो, इसके अंदर कोई भी जिटरिंग वगैरह नहीं मिलती। इवन अगर आप ज्यादा काम करते हो, आप 15 से 20 टैब इसके अंदर आसानी से ओपन कर सकते हो, फिर भी ये काफी अच्छे से हैंडल कर लेता है। और अगर आप उनके बीच में स्विच भी करते हो तो ये भाई बहुत स्मूथली स्विच करा देता है। और जैसे कि इसके अंदर काफी सारी एप्लीकेशन को आप बैकग्राउंड में ओपन कर देते हो, उनके बीच में भी आप आसानी से स्विच कर सकते हो और आराम से मल्टी की जा सकती है इस Chromebook के अंदर। तो jiobook तो भाई इसके सामने मेरे को परफॉर्मेंस में कबाड़ ही लग रहा है।
डेढ़ सौ रुपया देगा।
और Chromebook की मेरे को एक बात तो अच्छी लगती है, अगर आपके फोन के अंदर सेम आईडी और इसके अंदर भी सेम आईडी और दोनों चीजें पास रह गई तो आप सीमलेसली कनेक्ट कर सकते हो दोनों को आपस में। फिर आप उसे एज अ हॉटस्पॉट भी यूज कर सकते हो अपने फोन को, और चाहे तो डेटा भी ट्रांसफर कर सकते हो आसानी से। लेकिन वहीं पर जियो के अंदर भाई आपको सिम मिलती है तो आपको इसमें अलग से रिचार्ज करना पड़ेगा। हालांकि इसके अंदर भी आप हॉटस्पॉट वगैरह जैसी चीजों को यूज कर सकते हो, लेकिन अगर आपको इसकी सिम एक्टिवेट करानी है तो आपको जियो स्टोर पर इसको ले जाना पड़ेगा। अगर आप एक student है तो भाई जैसे jiobook को एक student के लिए निकाला गया है तो इसके अंदर मेरे को ऐसा कुछ भी देखने के लिए नहीं मिला, ना तो इसके अंदर आप एप्लीकेशन डाल सकते हो, ना ही इसका कैमरा अच्छा है, ना इसकी कनेक्टिविटी अच्छी है। लेकिन वहीं पर एसएस के अंदर मतलब Chromebook के अंदर ये सारी चीजें आपको ज्यादा बेटर मिल जाती हैं। तो अपने पंद्रह हजार रुपए वेस्ट करने से बढ़िया है कि आप थोड़े पैसे और डालकर कोई Chromebook बाय कर लो, जिसका लिंक आपका भाई डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा देगा। तो बस यही था आज की इस video के अंदर। तो मिलते हैं जल्द कूल और एक्साइटिंग video में। तो जब तक के लिए जॉन मैं गाइस वो करे to watch your heart, stay tuned with HFV Unbox guys.